माई के अचरवा, बाबुजी के दुलार जुग जुग जी आलम हर हो खा, लागे उमर हमार इह कहेला, माई के अचरवा, बाबुजी के दुलार हो इह कहेला, माई के अचरवा, बाबुजी के दुलार चंदाने अन्चमकत रहा देखे जग संसार इह कहे ला माई के अचरवा बाबुजे के दुलार इह कहे ला माई के अचरवा बाबुजे के दुलार नहीं थोड़ा करें रॉले सामने देखे बात करेंगा क्या हुआ आपका नाम अनामिका से अज गाने की बात करें कुछा गाना है जो आप फिल्मारे कौशी फिल्म का है जी ये है माई के अचरवा बाबुजे के दुलार फिल्म का नाम भी है ये टैटिस सॉंग है और मा बेटे का सॉंग है जैसा कि मुझे बताये गया आप किस तरह के गाने गाते हैं और इसमें किस तरह का मूरत है ये मेलोडियस है और मैं मेलोडियस सॉंग्स जादा गाती हूं कि आधा डाव कि जो यह यह जमी आउन नहीं हूंज है इसमें एक मा मनें है बेटे के लिए कि तुम्हें कि नजरं न लगे तुम्हें ढ है तुम्हें ठे晚上 कपता देत अरवार मिलेकर प्हूिता जह फाणि इस एक ि river कुक्ум की माका दूलार है पूरे गाने मेंSa दुसर बोषपूरी में गिना ही नहीं एक बत एक है मैंने कितले गाने गाए लेकिन मैंने वह इस दो से फिल्मों में अनिया झाला जी हमारी पहली मूवी थी इसमें मैंने गाय था और उसमें मुझे उदिजी के साथ काम करने का है मुपक illness का मिला वैसन भर्णी गर्जब सीटी मारे इस तरह की तमाम फिल्में हैं सब्सक्राइब की तमना होती है उसके लिए गाना गाएंगा आपके कुछ तमना है कि बोल्परी से बोलिड में एंट्री करें या फिर किसी एक आर्टिस के लिए हम गाना बनाएं जी सपनों का सहर है रही किन फिल्ममें मैं इूफित काऊं लगा घएते गाना गुन जोफिते हैं लोफिते हैं तो यह से बदारें है है आपके भी जब्ले फेल्न कैसे आर्लता क्सीं कु ध्याएं मिए क्लई कर ने दणकनकन के जब से मिएकर creeks माई के अचरवा बाबुजी के दुलार हो इह कहेला माई के अचरवा बाबुजी के दुलार थैंक यू कुना जी पेलिंग स्वागत है आपका सब चैनल से धन्यवाद सुरह बात करें आज मोवी का महुरत है सॉंग रिकॉर्डिंग है क्या कहना चाहेंगे किस तरे की मोवी है और आप बहुत कम फिल्मे कर रहे हैं अज़र फिद्द देख पाएंगे अपने चाहत ही रो देखे सबसे बड़ी बात है इस फिल्म के करने की वज़ए एक तो इसकी कहानी से मैं बहुत प्रभावित हुआ हम लाक मेक अप लगा लें लेकिन हमारी जो असलियत है वो असलियत है और इस कहानी में मुझे पूरी तरह से भोजपुरी उन फिल्मों की आदिला दी जब मैं नायक हुआ करता था और फिल्में पचास अप्तर और पचास अप्तर अप्तर चला करती थी जो सही माने में दर्शक चाहते है ये तो आज एक नकली नकाब लगा के भोजपुरी को दूसरा रूप दिया जा रहा है और यही वज़ा है कि दर्शक पसद नहीं करते हैं तो मेरी इस फिल्म को करने की वज़ा ये थी कि पूरी तरह भोजपुरीया कहानी है भोजपुरीया दर्शकों की जिंदगी की कहानी है और दूसरी सबसे बड़ी वज़ा थी कि मेरे संघर्ष के दिनों के मित्र बिनोत तिवारी जी जब मैं संघर्ष कर रहा था इस मुंबई शहर में तब के वो हमारे मित्र हैं और वो कुछ कर रहे हैं और उनका भतीजा इस फिल्म में नायक के रूप में आ रहा है तो जब रिष्टे हैं तो रिष्टा निभाना भी चाहिए और मैं इस रिष्टे को निभा रहा हूँ और मुझे यकीन है कि एक अच्छी फिल्म बनेगी पुरे परिवार के लिए फिल्म बनेगी commercial तो होता है जो चीज़ चाहिए commercial वो इस film में मिलेगा लेकिन सही माने में ये एक भोजपुरिया की कहानी है परिवार की कहानी है आपके गरदार की बात किस तरह क्या है मैं एक के इसमें दो भाई की कहानी उसमें मैं बड़ा भाई हूं जो जिसकी कोई आलाद नहीं होती और वो एक अनात बच्चे को उठा गए उसकी परवरिश करता है अब वो इतनी मेहनत करने वाल आदमी है वो चाहता है कि मेरा छोटा भाई भी खेती नहीं करे आज जब हिंदोस्तान में किसान आतमहत्या से जूज रहा है आतमहत्या से अपने जिन्दगी गवा रहा है तो वैसे समय में एक ऐसा किसान की भूमिका में कर रहा हूं जो हर लड़ाई लड़ता है जिससे सरकार से भी कोई मदद नहीं मिलती लेकिन वो ये भी चाहते है उसका बच्चा पढ़ लेकर बड़ा बने उसका छोटा भाई उसे खेतों में काम नहीं करना पड़े तो एक मेहनतकश किसान की कहानी है जो जिन्दगी में चलता है और फिर जो होता है वो अनात बच्चे को चुकी में बेटे की तरह मानता हूं उसको लेकि गलत फ़र्मिया पैदा होती है फिर भाई भाई में दिवार खड़ा हो जाता है फिर बात में सब सुलज भी जाता है ऐसी काहनी है होता है तर आज बात करें मुरत की मुवी का पहुंचे क्या कहना चाहेगे कुनाल जी है और काफिसा निम्ट जी जी अमरे बड़े भाई कुनाल जी आ गईन और हमरास के आशिरवाद दे दलन और का चाहिए आज भोजपूरी फिल्म के माई के अचरवा बाबुजी के दुलार के मुहरत बाफ और मुहरत हो गई एकन और कुनाल भाया के हाथ से भाईल और इतना बड़ा लोगन सब बड़ लोग आईल बहुत मजा आया और हमरी अशुक शिनाजी और मुन्ना दुबे जी और सब हैं इ अच्छा है हमारे जो सामने खड़े हैं उन सब के बारे में तो दिया को सुरज को दिया दिखाने वाली बात है मतलब हमें गर्भ है खुशी महसूस होते हैं गर्भ है और खुशी महसूस करते हैं कि ऐसे कलाकार हमारे भोजपुरी फिल्म से लेकर और हिंदी फिल्म तक बातों शुरुवात होई मुहरत आज और पूरे टीम अच्छे हैं और टाइटल अच्छा है तो मुझे लगता है कि फिल्म भी खुबसूरत बनेगी टाइटल भी अच्छा है म्यूजिक भी अच्छा है कुनाल जी मुझे ऐसा लगता है कि जब हमें श्रगल करने आये तब से लेकर आज तक जहां थे वहीं है मतलब शिड़ी पे शिड़ी चड़ते ही जा रहे हैं कभी री इंट्री की बात है यह नहीं कुनाल जी की बात करें कोई आप ऐसा कोई गाना जो कुनाल जी की फिल्म के लिए आप जो काफी हिट रहो कोई मेमोरी आप फैंस को बताना चाहेंगे अब बहुत ज्यादा मेमोरी है नहीं बताएंगे मैं बताता हूँ सबसे बड़ी बात यह है कि जिसकी आवाज का पूरा हिंदुस्तान दिवाना है हिंदुस्तान के बाहर तमाम लोग दिवाने हैं उदीत नाराइंजी के बारे में कुछ कहना मेरी नजर मुर्फता होगा यह हम लोग का स्वभाग्य है कि इस फिल्म में वो अपनी आवाज दे रहे हैं जो हम लोग के लिए बड़े गर्व की बात है भोचपुरी सिनेमा के लिए बड़े गर्व की बात है और मैं जब शुरुवाती दौर में मेरी एक फिल्म थी हमार भौजी उसके लिए उदित जी ने गाना गाया था जो मेरे उपर पिक्चराइज हुआ था और बड़ी जबर्दस हिट गीत थी वो दुनिया में और अवरत के पहिचाने तिरिया चरीतर करते हैं तो यह संबंध उस दिन से है और जितनी प्यारी आवाज है दिल से उतने ही अच्छे इंसान है मैं बड़ी कदर करता है अब इससे जारा क्या बोला जाए जोश रहेगा व मज़ा क्या है अभी तो शुरुवात है अभी तो बहुत लंबा चलना है और कलाकार जो होते हैं रियल जो कलाकार होता है वो कभी ठकता नहीं है और वो अपने काम का प्यासा रहता है सबसे पहले तो आपके बढ़ाई बड़ा भाई के आशिरवाद ले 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 लिए और पस हमार शुब कामना बाग कि हिंकरी फिल्म सुपरेट होए और मुजिकल सुपरीट होई और इतना इतना बड़ा बड़ा लोग एक फिल्म में है तो डफनेट फिल्म के बहुत बड़ा एक सीड़ी मिली आगे बढ़े के मैं तो मेरे पास शब नहीं है इसलिए कि मेरे संगर्ष के दिनों के मित्र बिनो तिवारी जी की ये फिल्म है और उनका भतीजा जब फिल्मों में आ रहा है तो एक वेक्टी के तरूप से मिरा सने है चुकि मैं वो इनसान हूँ जो रिष्टा निभाना जानता हूँ और आज तक निभा रहा हूँ और इस से जादा इस बच्चे को और क्या आशिरवाद मिलेगा कि उदी जी की आवाज पर इनके उबर पिक्चराइज होगा तो एक नए कलाकार के लिए बड़े गर्ब की बात है कि ऐसी आवाज मिल रही है और बहुत खुशुरत कहाई जिससे एक्टर है इनके साथ जरूर अच्छा होगा बस इतना ही संदेश भी देना चाहूं इस नौजवान को इमानदारी से मेहनत कीजिएगा मेहनत कभी बेकार नहीं जाता अब क्या कहना चाहेंगे कितनी खुशी है एक साथ बहुत खुशी है बहुत खुशी है हमको और यह सब के अशिरवाद में र चाहिए हमरा और एकरा बाद आगे हम बढ़े तो हमेशा सबसे मिले जुलत रहे और आगे प्यार सब के बन रही तो हमेशा एच तरह महुरत होते रहे आपकी किरदार की बात करें कितने किरदार है अपना रोमांटिक औरेक्शन दोनों है नो बेडर है इस ट्री के हिसाब स आपको भी हम देखना चाहेंगे उदीजी और तुवारी जी आई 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 भाई साहब आई हमरा ब्रेंट की मरहोगे लिए सब पंचानब रहे हैं और रहे सर कैसे आपके किप यह वह वह बला है जो शीशे से पत्थर को तोड़ते हैं मेरे संगर्ज के दिनों के दोस्त हैं बहुत बहुत आपके शुक्तामना और सब यादवा और बस ऐसे ने जोश में रही और एक से फिल्म देनी और दी हमरा सुके असल में भूजपुरी में विया बड़ा श्रीलता से कर्म नहीं और एक बात और बोलना चाहूंगा मैं वह सो तब होई गवना हमार उसमें मैंने अभीने किया था जिस फिल्म को नेशनल एवार्ड मिला था तो भोजपुरी के लिए उदीच जी हमेसा समर्पीत रहते हैं यह साबित करता है कि उनकी फिल्म जिसको नेशनल एवार्ड मिला उसके निर्माता उदीच जी थे बेटा भी काम कर रहा है वक्त आएगा तो बड़े जोशों खरूस के साथ आपनों को बुलाएंगे और संदेश देंगे वार्डिया में और तके पहिचाने दुनिया में और तके के पहिचाने तिरिया चरी तरत देवो न जाने देवो न जाने देवो न जाने इक विज्व लेलो बस तर फोटो ने लो बस आज़ अज़ाई अज़ाई और तुम पीशे क्यों है और रहे तुम पीशे क्यों गाई कितर आज़ाएं अज़ाई आज़ाई आज़ाई है कैसे प्रतिक में जिनकरी है सब्से बड़ी बात तो जो हमारी फिलम मैं माई की एचरवा बाबु जी के दुला इस फिलम को जो बिनोत तिवारी ने दिशा निर्देश दिया वो ये दिया कि समाद को एक ऐसा संदेश भीजा जाए जिसमें आज के दौर में बहुत बेडियो के साथ जो अत्याचार और सोशन हो रहा है उस सोशन के उपर भी फिलमाया गया ये फिलम है और मेरा जहां तक मानना है मैं पूरे आरत के सभी दर्सकों से अनुरूद करूंगा कि इस फिलम को एक बार जरूर देखेंगे असलिलता तो कहीं मिलेगी नहीं बड़ी पारिवारिक और बड़ी समाजिक पिक्चर रहेगी और मैं मेडिया वालों से खास तोर पर आप लोगों से भी अनुरूद करूंगा कि इस फिलम के बारे में जितना आपका सयोग हो हम लोगों के लिए बहुत बड़ी भागे की बात होगी है और मैं आप लोगों से मिल करके बड़ी खुशी हुआ आप लोगों का प्यार और शने पा करके बड़ी धन्य धन्य हुए आप लोग ऐसे ही हमारे साथ प्यार देते रहिए ताकि हमारी अगली फिलम इसके बाद दूसरी फिलम सारी फिलम एक से एक बड़के काम्याब हो औ और जिसमें आप लोग का सहयोग सर्वो परिये हैं। इस फिलम की जो लिखावट है, जो लेरिक्स भी लिखे हैं और जो फिलम की कहानी भी लिखे हैं। वो एक हमारा मिंसी जी जो फुशी लगर खाने से जिला से बिलॉंग करते हैं। और जिस बिचारे की सोच, इस भाई की सोच इतनी अच्छी सोच है, कि जिसने आप लोग आप लोग इस फिलम को देखेंगे, तो फिर मुंसी को भूल नहीं पाएंगे। ये मेरा आपके साथा। मुंसी जी आप क्या कहेंगे। मेरा नाम असोक लाल दे आती है। मुंसी जी बहुत प्यार से कहते हैं। सबसे पहले हमार सभी भोजपूरी भाई के नमस्ते बाएं। मुंबाई के हस्ती में विनोत्तिवारी के विशेष स्वायोग रालबार। मुँआ के हमार गुरु बानी अब बहुत इज्जत करी ले हमुआ के। सबसे लाम हर खुश नसीब हम आज बानी की हमार लेखनी उजित नराइंजी के गावजातानी। उहां के गावतानी। एफिल्म में एक कृष्ण और दो भाईचाराओं के चंबंधित कहानी है। बिच्ड़े हुए परिवार को एक जूट करने के लिए हमारे फिल्म संदेश देगा। अपना पराया कैसे होते हैं और पराया अपना कैसे होता है। फिल्म के एक एक स्वाउट में आप देखेंगे। बहुत बेहतर बहुत अच्छा फिल्म है। यह सब आप लोगों के अशिरवाद से और विनोत्तिवारी जी के आशिरवाद से और हमारे गुरू यह तरह आप नाब जहें। अलोग जी के और हमारे भड़ा बबलू जी के स्वायोग से यह फिल्म बहुत बढ़िया होगी। और हम एक बार हाज जोड़के आप लोगों से यही बिंति करेंगे। कम से कम एक बार इस फिल्म को आकर देखिएगा। बहुत अच्छा लगेगा। अशोक लाल दियाती के दन्यबात करल चाहता है। हमरा खातिर रात दिन बहुत मेहनद के लिए बढ़े हैं और बहुत एक मेडियम परिवार से बढ़े ही। अशोक लाल दियाती है। बहुत आपन बिजनेस धन्दा छोड़के और फिल्म के लिखे के फुरा कोशिस के लिए हैं और सफल होगे लिए। अब सफलता है यह बाँ कि हर आदमी फिल्म के देखी तहीं इनके सारा आदमी के मोनोबल बढ़े हैं। और इनके एको तारीफ हम कल चाहते हैं कि एको छोट मोट बिजनेस में नहीं हों कि सबजी बेचे लई। सबजी बेचे वाल आदमी जो अन हमारी स्टोरी अगर लिख लेबा कि हम धन्यबाद दहल चाहते हैं। कि आपन परिवार छोट के गरीबी सब भाटा के एक साइड में राद दिन मेहनत का के स्टोरी दिखले पड़े हैं। अज जो इस फिल्म का मोरत हुआ है माई का चरवा और बाओ जी कि प्यार। एक complete family film है और असोग जी ने लिखा है बड़े अच्छी कहानी लिखा है और बगलु जी जो है इस फिल्म से डेबू कर रहा है। बड़े अच्छी एक्टर हैं। बड़े कमाल के हैं। इनों बड़े तयारिया किया इस फिल्म के लिए। और मैं भी इस फिल्म का इक्सा हूं। तो मेरा और इंका टक्राव होगा अपरोज जानते ही हैं कि हर फिल्म में बिलन करता हूं। हिरो कसा टक्रा होता है, मारपीट होता है। कुछ तेर तक बिलन हा भी होता है। में जो हीरो बाजी मार लियाता है। कुछ इस टाइप का है लिए इन गानेों बहुत प्यारे हैं। गाने बहुत अच्छा अभी गाना हमने एक सुना रिकॉर्डिंग हुआ। गाना बहुत अच्छा बन रहा है। और सपोर्टिंग कास्ट भी काफी अच्छा है। जिसे नहासरी है, बिनोत तिवारे जी हैं। जो बहुत पुराने बंदर तक थी। कुणाल सिंग के टाइम के एक्टर है। कुणाल जी खुद हैं। इस पूर्डिंग है। बिनोत तिवारे जी हैं। शीपी बड़ जी हैं। तर्मेंदर सिंग जी हैं। यह इतने बड़े बड़े स्टार जो हमारे साथ काम कर रहे हैं। बहुत कूसुम है। अच्छा रहेगा कि हम लोग एक साथ हम बढ़ियां से मिल के काम करेंगे। हमारे मित्र इस फिल्म के डारेक्टर हैं, स्याम चान यादोची काम करा हैं। मतनलब मेरे साथ हैं निख मेरे कि मेरे फिल्मों में थे हूँ। तो उनके साथ में इस बाइवा निख मिलेगा और मजहाएगा। अपड़े महनती हैं बहुत ही मतलब टालेंटेंड है उनकी एजे डिरेक्टर जो है साथ दूसरी फिल्म है लेकिन इतना जानते हैं कि वह बहुत टालेंटेंड है और बहुत अच्छी फिल्म अधर आपके किरदार की बात करें किस तरह किरदार इसमें नेगतु कमपॉश्ट है और एक आपके करेंटर है जो अचानक परिवार में दखलंदाजी करता है अब पूरे परिवार को तौई रहा तर्वार करती तो उइक समाज को मतलब सारा है उस पे अमने फोकस किया हुआ है कि छोटी सी प्रॉब्लम जिसको तो हम आपस में मिल बाट के खतम किया जा सकता था लेकिन आपसी मनमुटाव के चक्तर में हम उसको नहीं बागते हैं और वो फिर खाई का रूप लेता है तो आसा और निरासा में ये तेहरती हुई हमारे फिल्म का देश है कि हम मतलब समाज को एक ऐसा में सर्दे की कंबाइं कर दार इसमें मैं खलनायक प्ले कर रहा हूं तो खलनायक एजिटीज जैसा होता है कि तोड़ फोड़ और विध्वन्स के लिए जाना जाता है वैसा ही फिल्म के कॉंसेप्ट को लेकि ये कहूंगा जिस तरीके से आज जॉइंड फैमिली का कॉंसेट टूट रहा है और परिवार टूटने के बाद हमारा जो सीनेमा है उसी कंसेप्ट को लेके आगे बढ़ा है कि से परिवार के फायदे क्या है कि अपके साथ काम कर रहा हूं पहला काम था मेरा कल कुनाल जी के साथ कर रहा है लिजन है और लिजन रहेंगे